हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप लोग। आज मैं आपके लिए एक नया स्टॉक लेकर के आया हूँ जो कि केमिकल सेक्टर का स्टॉक है। ठीक है, ये केमिकल सेक्टर का स्टॉक है। एग्रो से related product, organic agro से रिलेटेड प्रोडक्ट तैयार करता है। तो अभी हम लोग चलेंगे इसके बिजनेस पे, बट उससे पहले हम लोग इसका फंडामेंटल चेक करते हैं, इसका मार्केट कैप देखते हैं। ये स्टॉक दोस्तों बीएसई में ट्रेड करता है, ये कामकाज करता है। इसका मार्केट कैप है बावन दशमलव दो करोड़ का। इसका करंट प्राइस चल रहा है चौदह दशमलव नौ। इसने हाई बनाया है बीस रुपये का, इसका लो है दस रुपये। स्टॉक पी है चार दशमलव चौरासी, बुक वैल्यू सत्रह रुपये। और ये कंपनी डिविडेंड पे आउट नहीं करता है। आर ओ सी ई है इक्कीस परसेंट और आर ओ ई है सत्रह परसेंट। फेस वैल्यू दस रुपये की है। प्रमोटर के पास पच्चीस परसेंट की होल्डिंग है। डेप्ट टू इक्विटी रेशियो है जीरो जीरो मतलब जीरो। और एनुअल प्रॉफिट है आठ करोड़ अठहत्तर लाख। इस कंपनी के ऊपर कर्ज है दस लाख का। रिटर्न ऑन इक्विटी है सत्रह दशमलव सात। इंडस्ट्रीज पी है तैंतीस। ई पी एस तीन रुपये आठ पैसे की। फ्री कैश फ्लो माइनस दो करोड़ निगेटिव दिखला रहा है। आइए चलते हैं हम लोग प्रोस और कॉन्स की तरफ और देखते हैं इसके प्रोस और कॉन्स क्या है। तो कंपनी हैज़ रेड्यूस डेप्ट, ये ऑलमोस्ट डेप्ट फ्री है। कंपनी अब डेट फ्री हो गई है, इस पर अब कोई कर्ज नहीं है। Stock is trading at zero point eight five time its book value. ये अपनी बुक वैल्यू से इतने नीचे ट्रेड कर रही है। Company is expected to give quarter result, good give quarter result. Company है deliver good profit growth fifty eight percent C A G R over last five year. Company cons में देखें तो company the come sorry through the company is reporting repeated profit, it is not pay out dividend. तो कंपनी को रिपीटेड प्रॉफिट तो होता है, बट ये कंपनी आपको डिविडेंड पे आउट नहीं करता है। इसकी क्वार्टरली रिजल्ट को देखा जाए तो, तो आइए इसकी क्वार्टरली रिजल्ट देखते हैं। और इनका प्रॉफिट, ऑपरेटिंग प्रॉफिट सितंबर 2022 में चार करोड़ छब्बीस लाख, जून 2022 में चार करोड़ पचहत्तर लाख <clears throat> का हुआ था। इसकी नेट प्रॉफिट की बात की जाए तो सितंबर, सितंबर सेप में तीन करोड़ पचासी लाख और जून में तीन करोड़ अस्सी लाख का प्रॉफिट हुआ है। Profit and loss yearly base देखा जाए तो इनका बहुत ही गजब सेल्स इंक्रीज हुआ है। देख लो टीटीएम में टीटीएम में 236, मार्च 2022 में 148, टीटीएम में 13 करोड़ की प्रॉफिट दिखला रहा है, मार्च में 5 करोड़ का प्रॉफिट। तो इस उनका सेल्स इंक्रीज होता हुआ हमें दिख रहा है। नेट प्रॉफिट की बात की जाए तो टीडीएम में ग्यारह करोड़ और इस साल नौ करोड़, यानी इनका बढ़ता हुआ। इससे पहले ये सब ज़ीरो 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 था, बट अभी बढ़ता हुआ आपको दिखेगा। पहले ज़ीरो ज़ीरो, फिर एक दो एक दो एक दो, फिर नौ ग्यारह, मतलब इनका सेल्स ग्रोथ अब इंक्रीज हो रहा है, आस्ते से बढ़ रहा है। कंपाउंड सेल्स ग्रोथ की बात की जाए, कंपाउंड सेल्स ग्रोथ तो दस साल में बत्तीस परसेंट, पाँच साल में इक्यावन परसेंट, तीन तीन साल में माइनस तीन परसेंट और टी टी में बावन परसेंट, बयासी percent. Compound growth profit growth की बात की जाए, प्रॉफिट ग्रोथ की बात की जाए तो दस साल में अड़तालीस परसेंट, पाँच साल में उनहत्तर परसेंट, तीन साल में पचपन परसेंट और टी टी एम में छियासी percent. Stock price C A G R की बात की जाए दस साल में चार परसेंट, पाँच साल में माइनस तेईस परसेंट, तीन साल में इक्कीस परसेंट, एक साल में छत्तीस परसेंट। रिटर्न ऑन इक्विटी की बात की जाए दस साल में चौवालीस परसेंट, चौदह सॉरी चार परसेंट, पाँच साल में छः परसेंट, तीन साल में छः परसेंट, लास्ट ईयर अठारह परसेंट की रिटर्न ऑन इक्विटी है। तो आइए चलते हैं हम लोग शेयर होल्डिंग पैटर्न की तरफ और देखते हैं इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न कैसा है। दोस्तों दिसंबर 2019 से अब तक सितंबर 2022 तक लगातार एक ही नंबर में है परसेंटेज पच्चीस दशमलव पचास। पब्लिक के अंदर देखा जाए तो पब्लिक के अंदर काफ़ी अच्छा पैसा लगा हुआ है इंडिविजुअल का, ठीक है। तो <clears throat> दिलीप दाल पता डाल पतलाल मेहता के पास पाँच दशमलव पैंतालीस परसेंट की होल्डिंग है। कल्पना दिलीप मेहता के पास पाँच दशमलव चौवालीस परसेंट की होल्डिंग है। मनोज कुमार रिस्काल मेहता के पास तीन दशमलव संतावन परसेंट की होल्डिंग, काफ़ी अच्छी होल्डिंग इंडिविजुअल के पास है और ये कोई कंपनी नहीं है, रिटेल के पास है ये सारी होल्डिंग्स। तो बहुत ही अच्छा, मतलब इतने हम इंडिविजुअल बोल सकते हैं, काफ़ी अच्छा पैसा लगा हुआ है। इन सबको अगर ऐड किया जाए तो पचास साठ परसेंट के लमसम ये होल्डिंग बनती है, तो काफ़ी अच्छी होल्डिंग है प्रमोटर की, इन्हें हिडन प्रमोटर भी बोल सकते हैं। तो पेनी स्टॉक के लिए काफ़ी अच्छी होल्डिंग है।
तो दोस्तों इस स्टॉक के नाम की बात की जाए तो आइए चलते हैं इनके, इनके नाम की तरफ और देखते हैं इसका नाम क्या है। तो white agro, white organic agro limited company का नाम है वाइट एग्रो। तो ये basic of organic farming and sales and trade organic product, यानी फार्मिंग से रिलेटेड प्रोडक्ट तैयार करते हैं। ठीक है, जो हम लोग खेती वगैरह करते हैं उसमें खाद वगैरह बनाने वाली काम करती है। फ्री यूजर कैन तो presently presently the company is manufacture of trading over twenty five दो सौ पचास organic products in major in twelve major यानी बारह मेजर कैटेगरी एंड सत्रह सब कैटेगरीज कैटेगरी का प्रोडक्ट है इनके पास। तो बहुत मत, मतलब कि ये केम, केमिकल से रिलेटेड प्रोडक्ट है, स्टॉक है और इन टाइप के स्टॉक को बहुत ज़्यादा डिमांड होता है, बहुत अच्छा मुनाफा कमाते हैं सब। तो फ्यूचर में कुछ अच्छा कर सकता है। ये चलते हैं इनके हम टेक्निकल की तरफ। उससे पहले मैं बता दूं आपको कि अगर आपको पास डीमैट अकाउंट नहीं तो हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक वहाँ जाकर के आप डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हो और बिल्कुल फ्री, और आप भी इन्वेस्टमेंट या ट्रेडिंग करना स्टार्ट कर सकते हो। चलते हैं टेक्निकल की तरफ। हेलो दोस्तों, तो ये कंपनी आ गए हम लोग इन कंपनी के टेक्निकल पे और देखते हैं इसका टेक्निकल का मैक्सिमम हाई देखिए अड़सठ रुपये का इसने मैक्सिमम हाई लगाया है और फिर ये स्टॉक एक हायर रेंज में ट्रेड कर रही है, हाई और हायर रेंज में पैटर्न में चल रहा है ये स्टॉक। देखो यहाँ तो ये स्टॉक अगर आपको तेरह रुपये चौवालीस पैसे के लमसम मिल जाए तो डेफिनेटली बाई करके चल सकते हो। और इसका टारगेट रहेगा ये आपको सत्ताईस रुपये की, अठारह से इक्कीस पहला फर्स्ट टारगेट है। जब इसे ब्रेकआउट करता है, इस लेवल को ब्रेकआउट करेगा तो पहला आपका टारगेट बनता है सत्ताईस रुपये का। तो बीस रुपये का लेवल आपको पहले दिखला सकता है ये स्टॉक। इसे जैसे ही ब्रेकआउट करता है तो अच्छा, काफ़ी अच्छा आपको ये दिखा सकता है। और मुझे ऐसा लगता है कि ये स्टॉक बहुत ही ऊपर, बहुत जल्दी बहुत ऊपर भागेगा, क्योंकि इसका आ, इस कंपनी ने बहुत अच्छा मुनाफा आ रहा है। बात समझ, पहले कहीं जीरो जीरो आता था प्रॉफिट, अब कहीं जाके दो गुना से भी ज़्यादा वहाँ का मुनाफा होने लगा है कंपनी को। तो मुझे लगता है कि ये कंपनी बहुत ही तेज़ी से ग्रो करने वाली है, बहुत जल्दी इन इसका स्टॉक का प्राइस यहाँ नहीं आपको मिलेगा, क्योंकि केमिकल सेक्टर के स्टॉक जितने भी होते हैं मैं देखा हूँ बहुत अच्छा उसमें तेज़ी आता है, बहुत तेज़ ऊपर भागते हैं। ठीक है, तो हम लोग नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं।